बच्चों आज के सेशन में हम लोग Kinematics टॉपिक पढ़ने वाले हैं। लेवल रहेगा जेई और नीट का, ठीक है। तो पहले हम लोग कुछ बेसिक थियरी कंसेप्ट रिवाइज करेंगे जो हम ऑलरेडी बोर्ड्स लेक्चर में पढ़ चुके हैं, और बाद में हम उसके न्यूमेरिकल्स भी करेंगे, ठीक है। प्री रिक्विजिट में आपको कुछ कंसेप्ट पता होने चाहिए, जैसे कि मैंने आपको मैथमेटिकल फिजिक्स पढ़ा दिया है, तो क्या-क्या बेसिक मैथमेटिक्स आपको पता होना चाहिए। तो पहला जो है वो आपको पता होना चाहिए डेरिवेटिव, और दूसरा इंटीग्रेशन, ठीक है। और तीसरा जो पॉइंट है वो है आपका वेक्टर्स, ठीक है। इतनी तीन कंसेप्ट अगर आपको मैथमेटिक्स की बेसिक पता है, जो मैंने पिछले सेपरेट मैथमेटिकल फिजिक्स के सेशंस में कवर किया है, तो बस उतनी चीज़ें अगर आप कर लेते हो तो आप जेई का जो Kinematics टॉपिक है वो अच्छे से कर पाओगे, ठीक है। शुरुआत के कुछ टॉपिक्स में इनका कोई यूज़ नहीं है, जैसे यहाँ पर हम लोग एक्सेलरेशन और उसके आगे के कंसेप्ट पढ़ेंगे तब इन मैथमेटिकल कंसेप्ट की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो पहले हम लोग लेसन की स्टार्टिंग कर देते हैं। ये प्री रिक्विजिट था, मैंने बता दिया आपको कि क्या-क्या आपको आना चाहिए, ठीक है। एनीवेज क्वेश्चंस कराते वक्त या टॉपिक कराते वक्त मैं ऊपर ऊपर थोड़ा रिवीजन तो हर एक टॉपिक का करा दूंगा फिर भी, ठीक है। तो एज सच अगर बिल्कुल ही कुछ नहीं भी आता है तो भी आप ये लेक्चर्स फॉलो कर सकते हो। अपना जो टॉपिक रहेगा आज का वो है Kinematics, ठीक है। तो मैं यहाँ इंट्रोडक्शन से बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट कर देता हूँ, भले ही जेई का लेक्चर है फिर भी हम लोग ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि हर बच्चे ने अगर बोर्ड के थियरी क्वेश्चन लेक्चर्स नहीं देखे तो मुश्किल हो जाएगा ये इस कंसेप्ट समझने के लिए। तो हम लोग बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट कर देते हैं। तो Kinematics क्या होता है? तो kinematics is basically study of motion of object, ठीक है। तो कोई चीज़ है, कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, पार्टिकल हो सकता है, वो मूव कर रहा है और उसका स्टडी बच्चों हम लोग Kinematics में करते हैं। अच्छा, यहाँ पर जब हम स्टडी कर रहे हैं सो हम लोगों को उसके कॉज से कुछ लेना देना नहीं, तो इररिस्पेक्टिव ऑफ कॉज, ठीक है। ज़्यादा टेक्निकल वर्ड्स में बोलना है तो डायनामिक्स, डायनामिक्स के बारे में हम लोग यहाँ डिस्कशन नहीं करेंगे, उसके लिए एक अलग डेडिकेटेड लेसन है force and laws of motion, तो वहाँ पर मैं डायनामिक्स के बारे में बात करूँगा। ये ज़्यादा टेक्निकल वर्ड है तो फिलहाल इसको साइड में रख दो, ये हम तब पढ़ने वाले हैं तो फिलहाल इसको भूल जाओ। तो हमारे लिए कॉज ऑफ मोशन जो है ये लेसन में हमारे वो काम का नहीं है, इसके बारे में हम लोग आ, सोचेंगे नहीं। इन शॉर्ट होगा तो सही, मोशन के लिए कुछ कॉज होना ज़रूरी है, है ना, <clears throat> ले, लेकिन उसके बारे में हम लोग नहीं सोचेंगे कि क्यों हो रहा है, बट क्या हो रहा है ये सोचेंगे। तो ये अपने लेसन का हो गया ओवरव्यू, Kinematics क्या होता है। अब Kinematics में बच्चों हम लोग जो मोशन पढ़ते हैं वो अलग-अलग तरीके से पढ़ते हैं। एक होता है one D motion, one D मतलब motion in a straight line, motion correct word ये है मोशन इन स्ट्रेट लाइन, straight line. इसके लिए बच्चों एक और वर्ड है मोशन इन स्ट्रेट लाइन के लिए, जिसे हम बोलते हैं रेक्टिलिनियर मोशन। हमने लोअर स्टैंडर्ड्स में पढ़ा है नाइन्थ क्लास में, रेक्टिलिनियर मोशन, ठीक है। अभी हम लोग इलेवेंथ में हैं, हमने नाइन्थ क्लास में ये चीज़ें पढ़ ली है, फिर भी हम इसको वापस से अच्छे से रिवाइज करेंगे, ठीक है। और दूसरा जो है वो है मोशन इन प्लेन या फिर two D motion. So two D motion या फिर मोशन इन प्लेन, ठीक है। ये बस नाम है फिलहाल, तो नाम की तरह याद रखो इन्हें। सिंपल वर्ड्स में अगर बताना है तो मोशन इन स्ट्रेट लाइन मतलब कोई ऑब्जेक्ट है वो एक, एक पर्टिकुलर सीधी रेखा में, सीधी लाइन में चल रहा है, ठीक है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि वो सीधी लाइन में चलते वक्त आगे गया फिर वापस से पीछे आया, तो डायरेक्शंस चेंज हो सकती है यहाँ पर, आगे भी जा सकता है पीछे भी जा सकता है। मोशन इन प्लेन में क्या होता है, जो ऑब्जेक्ट है वो एक प्लेन में, let us से ये बोर्ड है, board is a plane object, तो अगर इस बोर्ड पर कोई ऑब्जेक्ट ऐसा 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 कैसा भी चल रहा है तो इस तरह का मोशन जो है, या फिर अगर हम सोचे कि कोई ऑब्जेक्ट है जो इस बोर्ड पर ऐसे, कोई मक्खी है जो बोर्ड पे ऐसे बैठी है और गोल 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 घूम रही है, तो ये जो मोशन हो गया सर्कुलर मोशन जिसे हम बोलते हैं, this is also motion in plane, ठीक है। तो ये हो गया एग्जाम्पल्स मोशन इन प्लेन और मोशन इन स्ट्रेट लाइन। इसमें हम लोग सर्कुलर मोशन कवर करने वाले हैं, दूसरा हम लोग प्रोजेक्टाइल मोशन कवर करने वाले हैं, ठीक है। ये मैं पढ़ाऊंगा जब ये टॉपिक आएगा मोशन इन प्लेन, ठीक है। तो ये हमारा होगा पार्ट टू या फिर चैप्टर टू बोल सकते हो Kinematics का, और ये बोल सकते हो चैप्टर वन Kinematics का, या फिर पार्ट वन बोल सकते हो, पार्ट वन पार्ट टू बोलेंगे हम लोग, पार्ट वन ऑफ Kinematics, और ये होगा पार्ट टू, चैप्टर नहीं बोलेंगे पार्ट बोलेंगे, पार्ट टू ऑफ Kinematics, ठीक है। तो ये हो गया ओवरऑल आइडिया कि हम लोग क्या यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, किस तरह का मोशंस पढ़ने वाले हैं। और अभी इसमें बच्चों टर्म्स जो है बहुत सारी हम लोग फिजिक्स की टर्म्स यूज़ करते हैं, ऑब्वियसली हमने लोअर स्टैंडर्ड्स में ये कवर किया है। तो कौन सी कौन सी टर्म्स है, Position है, then path length है, उसके बाद displacement है। ये सारी चीज़ें मैं आपको रिवाइज़ कराने वाला हूँ, भले ही आपको पता है या नहीं पता है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो हम लोग ये सारी चीज़ें रिवाइज़ करेंगे। Position, पाथ लेंथ, displacement, उसके बाद displacement के बाद क्या आता है, वेलोसिटी। वेलोसिटी में भी दो टाइप आएंगे, एवरेज और इंस्टेंटेनियस। ये आपको शायद से लोअर स्टैंडर्ड्स में नहीं था, एवरेज और इंस्टेंटेनियस। और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे एक्सेलरेशन। ये भी, ये जनरली हम लोग इंस्टेंटेनियस पढ़ते हैं, बट इसमें भी एवरेज आती है केस।
ठीक है। तो इसमें हम लोग इंस्टेंटेनियस पे ज़्यादा फोकस करते हैं एक्सेलरेशन के केस में। तो ये इस तरह का कुछ तो सिलेबस रहेगा जहाँ पर हम लोग ये पढ़ेंगे one D motion. One D motion एक बार हमारे दिमाग में बैठ गया तो टू डी मोशन को हम लोग दो वन डी मोशन के कॉम्बिनेशन के तरह ट्रीट करके सेम सारी चीज़ें यहाँ पर भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो अगेन इसी का समझ लीजिए ये एप्लीकेशन है, इसी का एक एक्सपांशन समझ लीजिए। यहाँ पर वन डी मोशन एक है, यहाँ पर दो वन डी मोशन को कंबाइन करके टू डी मोशन हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो ये हो गया ऊपर ऊपर का आइडिया, इस लेसन में हम लोग क्या पढ़ेंगे Kinematics में, ठीक है। इसके बहुत सारे न्यूमेरिकल्स करेंगे। और जहाँ तक कॉम्पिटिटिव एग्जाम का सवाल है तो कई बार क्वेश्चंस डायरेक्ट आते हैं इन टॉपिक से, लेकिन कई बार इनडायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं। जैसे कि अभी आ, हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स टॉपिक है, या फिर मैग्नेटिज्म है, या फिर रोटेशनल मोशन है, फिर सेंटर ऑफ मास है, ये सारे टॉपिक्स में जो बेसिक फिजिक्स लगता है वो ये है, ठीक है। तो इसका एप्लीकेशन करके उस टॉपिक के क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो ऑब्वियसली अगर वो क्वेश्चन सॉल्व करना है, वहाँ पर सपोज आपको सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी वगैरह वाला क्वेश्चन आ गया, तो वेलोसिटी तो बेसिकली हमने यहाँ पर पढ़ा है, तो यही सारे कंसेप्ट आपको वहाँ यूजफुल होने वाले हैं। तो ये लेसन ओवरऑल इंपॉर्टेंट है, इससे भले डायरेक्ट क्वेश्चन आए, कभी-कभी आते हैं, कभी-कभी नहीं भी आते हैं, अगर नहीं भी आते हैं तो डजेंट मैटर, क्योंकि इसका एप्लीकेशन तो थ्रू आउट पूरे सिलेबस में चलने वाला है। सो ये फिजिक्स का पूरा बेसिक कंसेप्ट है, तो ये हमने यहाँ पर देखा। अभी चलो, अभी हम लोग ये जो वन डी मोशन है, ये वन डी मोशन वाला लेसन जो है, motion in straight line, rectilinear motion कहते हैं बच्चों हम इसको। तो रेक्टिलिनियर मोशन का डिटेल में स्टडी करना चालू करते हैं। तो अभी बच्चों पढ़ेंगे Kinematics में वन डायमेंशनल मोशन, या फिर जिसे हम लोग बोलते हैं रेक्टिलिनियर मोशन। तो हम लोग ये वाला टॉपिक अभी ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे, रेक्टिलिनियर मोशन, ठीक है। तो सिंपल कंसेप्ट से शुरुआत करते हैं। अगेन हर एक चीज़ मैं डिटेल में नहीं बताऊंगा, ऑलरेडी हमने uh, जो हमारे थियरी क्लासेस है उसमें हर एक चीज़ डिटेल में पढ़ी है। तो Kinematics में हम लोग रेक्टिलिनियर मोशन अभी पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब होता है motion of particle is along straight line. यहाँ पर एक वर्ड आप ध्यान में रखिए कि मैं यहाँ पर एक वर्ड यूज़ करने वाला हूँ हर जगह, जो है पार्टिकल। अब ये पार्टिकल क्या चीज़ होता है, तो नॉर्मली हम लोग जब मोशन की बात करते हैं तो रियल लाइफ में हम ऑब्जेक्ट्स देखते हैं। सपोज़ एक लड़का है, वो दौड़ रहा है एक रोड पे इस तरह से, है ना, इस तरफ दौड़ रहा है आगे, तो ये बच्चा कोई पार्टिकल तो है नहीं। पार्टिकल मतलब एक छोटा सा कोई तो पॉइंट मास या फिर कोई तो एक डस्ट पार्टिकल सोच लो, एक छोटा सा स्फीयर सोच लो। ये ऑब्जेक्ट और इस ऑब्जेक्ट में फ़र्क है। फिर हम लोग व्हीकल्स की बात करते हैं, कार है, कार रोड पे कहीं मूव कर रही है, है ना।
तो ये कार भी कोई पार्टिकल तो है नहीं, कोई बस की बात करेंगे हम लोग, बस मूव कर रही है रोड पे, तो ये सारे ऑब्जेक्ट्स छोटे-छोटे पार्टिकल्स तो है नहीं, फिर भी हम लोग इसको पार्टिकल की तरह ट्रीट करेंगे, ठीक है। तो ये कब कर सकते हैं, अगर, अगर मेरा जो भी ऑब्जेक्ट है, let us से ये मेरा ऑब्जेक्ट है, कोई भी object, it can be any person, it can be any vehicle या कुछ भी जो मूव कर रहा है, और वो अगर इस तरह से मूव कर रहा है यहाँ से यहाँ तक, so let us say these are distances और डिस्प्लेसमेंट्स जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। डिस्टेंस तो आपको पता ही है, so let us say this is distance. तो इस डिस्टेंस के कंपैरिजन में ये ऑब्जेक्ट का जो साइज़ है वो काफ़ी छोटा हो, if the size of object is, uh, significantly small compared to the distance, then we can say that this object is a point object. और फिर हम इसको इतना बड़ा डायग्राम बनाने की जगह हम लोग इसको ऐसे पॉइंट पार्टिकल लेंगे ऑफ मास, जो भी उसका मास होगा एम, और फिर हम इसका मोशन डिस्क्राइब करेंगे, ठीक है। तो, अ, सिंप्लिसिटी के लिए हम लोग ये अजम्पशन कर लेते हैं कि जो भी हम मोशन पढ़ रहे हैं वो पार्टिकल्स का मोशन है। और, अ, अगर ऐसे भी सोचें कि एक बड़ा ऑब्जेक्ट है, ठीक है, उसका ये पार्टिकल let us से यहाँ से कुछ तो एक पर्टिकुलर स्पीड से जा रहा है, तो सिंस ये पूरा ऑब्जेक्ट सॉलिड है तो ये भी पार्टिकल सेम स्पीड से जाएगा। तो फिलहाल के लिए तो हमारे, अ, स्टडी में इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो इस पूरे सिस्टम को हम लोग एक पार्टिकल की तरह ट्रीट कर सकते हैं, ठीक है। Again, uh, it is an approximation. कब अप्रोक्सीमेशन कर सकते हैं? जब जो डिस्टेंसेस कंसीडर कर रहे हैं, जैसे कि मैं मेरी टू व्हीलर पे यहाँ से बॉम्बे चला गया तो बॉम्बे का डिस्टेंस है 200 किलोमीटर, नासिक से बॉम्बे का डिस्टेंस कितना है, Nashik to Bombay is approximately 200 kilometre. और जो मेरी फोर व्हीलर है उसकी लेंथ कितनी है, 4 मीटर, तो ये 4 मीटर का व्हीकल और ये 200 किलोमीटर का डिस्टेंस, 200 किलोमीटर मतलब कितना मीटर होता है, 1 किलोमीटर इज 1000 मीटर, तो इंटू 1000 कर दो, इतना मीटर्स, तो ये कितना मीटर हो गया देखो, 3 2 5 है ना, 2 लाख मीटर्स के करीब कुछ तो। तो 2 लाख मीटर और 4 मीटर का अगर डिस्टेंस कंपेयर करोगे, so we can say as compare to this distance this object is a point object, है ना, इतने बड़े डिस्टेंस के सामने ये छोटा है, तो यहाँ पर हमारा अप्रोक्सीमेशन बिल्कुल परफेक्ट बैठ जाता है, ठीक है। ये क्लियर है कि कहाँ पर हम लोग, अ, अ, पॉइंट ऑब्जेक्ट की बात करेंगे। तो हम लोग यहाँ से आगे मैं कहीं पे भी कोई भी पार्टिकल की बात करूँगा या ऑब्जेक्ट की बात करूँगा तो वो मेरा छोटा सा ऑब्जेक्ट होगा, पॉइंट ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। सो या फिर उसको हम पार्टिकल भी बोल के काम बना लेंगे अपना। तो motion of particle is along straight line, इस तरह के मोशन को हम लोग बोलते हैं रेक्टिलिनियर मोशन, ठीक है। अभी इस पर ज़्यादा डिटेल में नहीं घुसेंगे, ठीक है, फटाफट से कवर कर लेते हैं। तो अभी इसमें सपोज मेरा कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे कि ये मेरा छोटा पार्टिकल, अब ये कहाँ है, इसके लिए हमें क्या बताना पड़ेगा, जैसे कि हमारे day to day life experience की बात करें, अगर day to day life experience की बात करनी है और सपोज़ ये मेरा क्लासरूम है, तो इस क्लासरूम में मेरा बोर्ड कहाँ पर है या फिर ये मार्कर कहाँ पर है, तो आपको इस मार्कर के बारे में बताने के लिए आसपास की चीज़ों को देखना पड़ेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारा जो रेगुलर क्लासरूम होता है वहाँ पर हम बेंचेस रखते हैं, है ना। अगर मुझे किसी एक पर्टिकुलर स्टूडेंट को बुलाना है तो मैं क्या करूँगा, थर्ड बेंच का स्टूडेंट खड़ा हो जाए, तो थर्ड बेंच मैंने इस तरफ बताया, तो बरोबर वहाँ पर जो थर्ड बेंच पे बैठा हुआ स्टूडेंट है वही खड़ा होगा। मैंने वहाँ पर क्या किया, उस स्टूडेंट को बताने के लिए मैंने बेंच के बारे में बताया, तो वो बेंच क्या है, वो हमारा रेफरेंस हो गया, ठीक है। तो हम लोग कभी भी किसी ऑब्जेक्ट के बारे में जब डिस्क्राइब करते हैं तो हम विथ रेफरेंस टू सराउंडिंग, ठीक है, तो हम लोग हमेशा विथ रेफरेंस टू सराउंडिंग उसके बारे में डिस्क्रिप्शन देते हैं ऑब्जेक्ट्स का। तो किसी भी ऑब्जेक्ट की लोकेशन की बात करेंगे तो हमारे लिए क्या ज़रूरी है, उसका सराउंडिंग के रेफरेंस में हम लोग उसके बारे में बात करते हैं। जैसे कि मेरा घर जो है वो एक पर्टिकुलर कॉलोनी में यहाँ पर एक पर्टिकुलर लोकेशन पे है, तो लोकेशन बताने के लिए हम उस कॉलोनी को डिफाइन करते हैं। क्लासरूम की बात करेंगे, अगर एक पर्टिकुलर स्टूडेंट कहाँ पर बैठा है तो अगेन हम लोग वो बेंचेस और वो जो अरेंजमेंट है क्लासरूम का, तो बेसिकली जिसकी बात कर रहे हैं उसके सराउंडिंग्स को भी हम लोग रेफरेंस में लेके बात करते हैं, ठीक है। अब ये मार्कर देख लो, ये मार्कर रेस्ट पे है या मूविंग है, ये कैसा पता चलेगा? तो आपके लिए ये बोर्ड, ये आपके लिए सराउंडिंग हो गया, इस क्लासरूम का इतना ही हिस्सा आपको दिख रहा है, और इस बोर्ड और मेरे रिलेटिव ये जो मार्कर है ये रुका हुआ है। आप सोचो क्या ये मार्कर मूव कर रहा है? तो इसमें दो, दो पॉसिबिलिटी है। अगर आप मार्कर को देख रहे हो तो आपको मार्कर मूव करते दिखेगा। अब क्या ये मार्कर मेरे रिलेटिव मूव कर रहा है? तो नहीं कर रहा है, क्योंकि मेरे लिए तो ये मार्कर मेरे साथ मूव कर रहा है। अगर मैं इसको देख रहा हूँ और बाकी चीज़ों को नहीं देख रहा हूँ तो ये तो मेरी रिलेटिव फिक्स डिस्टेंस पे है, ठीक है। तो इन जनरल, इन जनरल हमें किसी भी ऑब्जेक्ट के बारे में अगर कुछ बताना है तो वी नीड सम रेफरेंस, ठीक है। अब जहाँ तक फिजिक्स का सवाल है तो हम वहाँ पर तो ड्राइंग तो करने वाले नहीं है कि पूरा क्लासरूम बना दिया, पूरा हाईवे बना दिया, हाईवे के आसपास की दुकानें बना दी, ये सब तो नहीं करेंगे। तो हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, वी यूज़ कोऑर्डिनेट सिस्टम, जो हमने स्कूल में सीखा हुआ है, X X Y and Z. तो इस तरह की हम लोग X Y Z coordinate system use करते हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए हम लोग एक्स वाई जेड इतना डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मोशन स्ट्रेट लाइन में है, तो हम लोग सिर्फ एक्स एक्सिस का यूज़ कर सकते हैं, है ना, क्योंकि मोशन स्ट्रेट लाइन में है, तो बाकी एक्सिस के बिना भी, क्योंकि जिस डायरेक्शन में मोशन होने वाला है उसको एक्स एक्सिस ले लेंगे। अगर मेरा मोशन ऐसा हो रहा है तो मैं ऐसा एक्स एक्सिस ले लूँगा, तो एक्स एक्सिस को कैसे भी हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं, तो एक्स एक्सिस से ही हमारा काम बनने वाला है, समझ रहे हो। तो एक ही कोऑर्डिनेट से भी हम पूरा मोशन डिफाइन कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि एक ही कोऑर्डिनेट हो, हम दो भी कोऑर्डिनेट यूज़ कर सकते हैं, तीन भी कर सकते हैं, बट एक से काम बन रहा है तो क्यों दो या तीन यूज़ करना, ठीक है। तो ये हो गया ओवरऑल आइडिया। तो मोशन जो है वो ऑब्जेक्ट का ऐसा होगा स्ट्रेट लाइन में, यहाँ पर होगा मेरा ओरिजिन, ठीक है। अब हम लोग वन डी और टू डी मोशन दोनों पढ़ने वाले हैं, तो मैं एक्स और वाई एक्सिस दोनों फिलहाल बता देता हूँ। और जो मेरा ऑब्जेक्ट होगा उसकी लोकेशन मैं इस एक्स और वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम में बताऊँगा। एक्स वाई जेड की जगह हम लोग एक्स और वाई लेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो इसकी लोकेशन कैसे पता चलेगी? वी कैन से दैट यहाँ से यहाँ तक एक्स कोऑर्डिनेट चले, ओरिजिन से यहाँ तक एक्स कोऑर्डिनेट चले, फिर यहाँ से वाई कोऑर्डिनेट तक चले, तो ये हो गया उसका Position एक्स कॉमा वाई। तो इस तरह से हम लोग किसी भी पार्टिकल का या फिर किसी भी पॉइंट का लोकेशन बता सक-, सकते हैं एक्स वाई एक्सिस सिस्टम में, है ना। तो ये हो गया अपना टेक्निकल टर्म्स में, अ, Position बताने का तरीका। तो Position के लिए अभी यहाँ पर हमारा रेफरेंस क्या है? Reference will be our coordinate system, ठीक है। कोऑर्डिनेट सिस्टम जिसे हम बोलते हैं, एक्स वाई एक्सिस जो है इसको बोलते हैं कोऑर्डिनेट सिस्टम, और साथ में उसका होना चाहिए एक ओरिजिन। ये कैसे डिसाइड होगा? तो ये हम लोग डिसाइड करते हैं, तो ये ऑब्जर्वर डिसाइड करता है। ऑब्जर्वर मतलब हम लोग, ऑब्जर्वर्स डिसाइड दिस, ठीक है। तो जो भी मोशन ऑब्जर्व कर रहा है वो ये सारा डिसाइड करेगा। तो इन शॉर्ट हम लोग डिसाइड करेंगे, ठीक है, कि ओरिजिन क्या लेनी है, एक्सिस क्या लेनी है, किस तरह से हमारा, अ, कोऑर्डिनेट सिस्टम होगा, ये सारा हम लोग डिसाइड करेंगे। ये हो गया ओवरव्यू। तो सबसे पहला जो कंसेप्ट आता है ये आता है Position का। So position is basically location, it is location of object और पार्टिकल। हम लोग पार्टिकल के बारे में बात करेंगे। पार्टिकल विथ रेफरेंस टू या फिर with respect to its surrounding. अब यहाँ पर हमारे पास सराउंडिंग की जगह होगा with respect to origin of chosen coordinate system, ठीक है। क्लियर है कि भाई कोई तो कोऑर्डिनेट सिस्टम हमने चूज किया है और उसकी कोई तो ओरिजिन भी हमने ही चूज की है और उसके रिलेटिव उसका Position, लोकेशन बता देंगे, तो that will be the position, ठीक है। And this may change with time, so at given time और एट गिवन इंस्टेंट। इंस्टेंट का मतलब होता है उस घड़ी पर, उस पर्टिकुलर टाइम पर ये Position हम लोग डिफाइन कर सकते हैं। क्योंकि अभी लेट अस से 10 बजे सुबह के यहाँ पर Position है, मैं, मैं सपोज 10 बजे सुबह यहाँ पर खड़ा हूँ, हो सकता है दस बजकर दस मिनट पर मैं उस तरफ खड़ा हूँ, हो सकता है, आ, शाम को 11 बजे, आ, या सॉरी शाम को 6 बजे मैं कहीं बाहर घूमने निकल जाऊँ। तो Position जो है किसी भी पार्टिकल का वो चेंज होते रहता है, है ना। कुछ पार्टिकल्स का चेंज बिल्कुल नहीं होता, जैसे कि मेरा घर, मेरा घर का लोकेशन अभी भी वही है और 2 दिन के बाद भी वही रहेगा, with respect to what, with respect to other, uh, buildings of our colony, है ना। तो बेसिकली ये Position क्या है, तो वो है location of particle at a given instant. वो चेंज भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। अगर चेंज ना हो तो we can say that particle is at rest. If position does not change with time, अगर टाइम के साथ Position चेंज ना हो तो उसको क्या बोलेंगे, ऑब्जेक्ट या पार्टिकल। यहाँ पर ऑब्जेक्ट भी समझ लो, पार्टिकल ही है, point particle. Then the object is at rest with respect to what, with respect to again surroundings या फिर चोजन कोऑर्डिनेट सिस्टम या फिर विथ रिस्पेक्ट टू ऑब्जर्वर, ठीक है। और भी इसकी, इसमें एक टर्म यूज होता है फ्रेम ऑफ रेफरेंस, ठीक है। बेसिकली जो मैंने कोऑर्डिनेट सिस्टम की बात की ना, फ्रेम ऑफ रेफरेंस फ्रेम, तो रेफरेंस फ्रेम मतलब जो कोऑर्डिनेट सिस्टम और जो ओरिजिन की बात की उसको हम लोग रेफरेंस फ्रेम भी बोल सकते हैं टेक्निकल वर्ड्स में, और इसके डिटेल में हम लोग चर्चा करेंगे आगे लेसन में आएगा जब तभी, ठीक है। तो ये हो गया, अ, ऊपर ऊपर का आइडिया। अगर, अगर if position changes with time then we say that the particle is moving. इतना क्लियर है कि रेस्ट और मोशन क्या है, ये हमने ऊपर ऊपर थोड़ा सा आइडिया ले लिया यहाँ पर। अब उसके बाद आती है कंसेप्ट, अगर जगह चेंज हो रही है पार्टिकल की, तो यहाँ पर अब हम लोग एक एग्जाम्पल लेंगे। Let us से ये एक रोड है, ठीक है, यहाँ हमारा कॉलोनी रोड है, सीधा सीधा है बिल्कुल, और हमारे कॉलोनी रोड पर मैं यहाँ पर, मेरा घर यहाँ पर है, तो let us से ये मेरा रेफरेंस हो गया, है ना। और मैं आ गया अपने घर से बाहर और मैं यहाँ से चल रहा हूँ ऐसा, ठीक है। हमारे कॉलोनी के अदर एंड तक मैं गया, let us से मैंने 40 मीटर उस तरफ गया हूँ। मैं स्टार्ट कहाँ से किया, यहाँ से स्टार्ट किया। मेरा रेफरेंस क्या है, मेरा घर मेरा रेफरेंस है, so this is my reference, और जिसको हम फिजिक्स में बोलेंगे ओरिजिन, ठीक है। तो ये मेरी ओरिजिन है, और मैं यहाँ 40 मीटर गया उस तरफ, हमारी कॉलोनी के उस तरफ वाले एंड में। फिर मैं वहाँ पर मेरा कोई तो फ्रेंड आया था मिलने, मैं उससे मिल के आया, फिर वापस रिटर्न आया 40 मीटर, क्योंकि जितना गया उतना तो वापस आएँगे।
सोचा चलो यहाँ पर किराना शॉप है तो जाके थोड़ा सा कुछ बिस्किट वगैरह लेके आते हैं। तो यहाँ से गया इस तरफ, ये जो किराना शॉप है, शॉप है वो है 20 मीटर दूर, तो यहाँ से इस तरफ 20 मीटर दूर गया। तो देखो पहले मैं यहाँ गया, लेटेस्ट से हम इन सारी चीज़ों को नाम दे देते हैं। ए जहाँ पर ओरिजिन है उसको हम ओ बोलेंगे, इसे बोलेंगे बी। तो मैं ओ से बी गया, फिर बी से ओ आया, फिर ओ से ए गया, ओ से वापस ए से वापस ओ आया। तो ये मेरा टोटल मोशन हो गया, है ना। एक स्टोरी लेते हैं हम लोग, यहाँ से गया मैं यहाँ, यहाँ से वापस आया, फिर यहाँ गया, फिर वापस आया। तो टोटल मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, फिर उधर गया, फिर इधर गया, फिर इधर गया, फिर वापस आ गया। हम्म? तो मैं कितना चला, मैंने डिस्टेंस कितना कवर किया, जिसको हम बोलते हैं path length. Path length is defined as actual distance travelled by the particle. तो मैं यहाँ से गया 40 मीटर, वापस आया 40, कितना हो गया 40 और 40, 80, 40 प्लस 40 80, फिर इधर और 20 और 20, तो 40 प्लस 40 80, 80 प्लस 20 कितना 100, 100 प्लस 20 120 मीटर में चला। ठीक है, कॉलोनी में मैं जहाँ से मैंने स्टार्ट किया उस तरफ गया, उस तरफ से वापस आया, फिर इस तरफ गया, इस तरफ से वापस आया। इस पूरे मोशन में मैंने कितना आ, चला हूँ मैं, मैं 120 मीटर वॉकिंग किया है मैंने। मतलब मैंने क्या किया है कवर, पाथ लेंथ कवर किया है। ये होता है basically path length. Simple concept है पाथ लेंथ। तो पाथ लेंथ का मतलब होता है actual distance travelled by particle. ठीक है, समझ गया। आगे बढ़ते हैं, अब और चर्चा करेंगे। डायग्राम इरेज कर दी, रखनी थी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये हो गया Position के बाद पाथ लेंथ। पाथ लेंथ के बारे में हमने क्या समझा, Path length is actual distance travelled. Actual नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा। So distance travelled by particle, ठीक है, इसको हम लोग बोल सकते हैं पाथ लेंथ सिंपल वर्ड्स में। आगे बढ़ते हैं, Displacement. याद रखो ये सारी चीज़ें आप लोअर स्टैंडर्ड्स में पढ़ चुके हो, है ना, नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हो। तो जेई में एक्चुअली पढ़ाना नहीं चाहिए, बट ठीक है चलो पढ़ा देता हूँ, कुछ लोगों को नहीं पता होता है, ढंग से पढ़ाया नहीं रहता है। तो Displacement क्या है, तो देखो वही एग्जाम्पल लेंगे कॉलोनी वाला। मेरा घर यहाँ पर है, दिस इज़ माई ओरिजिन, और मैं यहाँ से ये ए पॉइंट है और ये मेरा बी पॉइंट है, ये 20 मीटर दूरी है और ये 40 मीटर दूरी है, सेम एग्जाम्पल। और मैं अगर ए से बी गया, ठीक है, तो मैंने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, 40 मीटर। सोचो मैं ए से बी जा रहा हूँ, यहाँ से यहाँ, तो क्या मैं अपनी डायरेक्शन चेंज कर रहा हूँ? नहीं। तो जब मैं यहाँ से यहाँ गया, ये मेरी इनिशियल Position, ये मेरी फाइनल Position, तो हम यहाँ पर इनिशियल और फाइनल Position के लिए ये लिखेंगे, एक्स, एक्स ही मेरा कोऑर्डिनेट हो जाएगा। We can consider this as X axis, X axis की तरह सोच सकते हैं इसको। ओरिजिन यहाँ पर है तो ऑब्वियस बात है इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट होगा ज़ीरो, एक्स एक्सिस की बात कर रहे हैं, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट होगा 40, समझ रहे हो। एक्स एक्सिस में ओरिजिन से लेफ्ट साइड में है तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट होगा माइनस ट्वेंटी, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट कितना बताया मैंने, प्लस फोर्टी, और इस वाले का माइनस ट्वेंटी। तो यहाँ पर मैंने कोऑर्डिनेट्स की बात की, ठीक है, Displacement आ गया तो यहाँ पर हमें कोऑर्डिनेट सिस्टम लेना पड़ेगा, पहली चीज़। यहाँ से यहाँ गया 40 मीटर, तो मेरा इनिशियल Position क्या है, एक्स इनिशियल है मेरा ज़ीरो क्योंकि ओरिजिन पे हूँ, एक्स फाइनल है मेरा 40, और x final minus x initial जब करेंगे तो ये आ जाएगा Displacement, ठीक है। अब ये सोचो, मतलब final coordinate minus initial coordinate, इस एग्जाम्पल में मेरा x final minus x initial कितना हो जाएगा, अगर मैं ओ से बी गया तो मेरा x final minus x initial हो जाएगा 40 माइनस ज़ीरो which is चालीस, फोर्टी, फोर्टी मीटर अगर मीटर में मेजरमेंट कर रहा है तो। सोचो अगर मैं ओ से बी जाऊँ और बी से वापस ओ आ जाऊँ तो मेरा इनिशियल पॉइंट कितना था, इनिशियल था ज़ीरो, फिर जाकर वापस आया फाइनल भी ज़ीरो, तो ये ज़ीरो माइनस ज़ीरो हो जाएगा विच इज़ ज़ीरो मीटर। तो सोचो मैं यहाँ से यहाँ गया 40 मीटर, फिर वापस आया 40, 80 मीटर मैं चला, फिर भी मेरा Displacement कितना आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। तो यहाँ पर Displacement के साथ कुछ तो गड़बड़ है। गड़बड़ ये है कि जब गया तो मैं इस डायरेक्शन में गया, जब आया तो मैं रिवर्स डायरेक्शन में आया, मैंने डायरेक्शन चेंज किया। डायरेक्शन चेंज करने के वजह से इसकी वैल्यू चेंज हो रही है, समझ रहे हो। डायरेक्शन चेंज करने से अगर वैल्यू चेंज होती है तो वो क्वांटिटी को हम लोग बोलते हैं वेक्टर। इसका मतलब displacement is a vector quantity. तो यहाँ पर मैंने इसको देना चाहिए x final vector minus x initial vector, है ना। इसको हम लोग वेक्टर्स में भी लिख सकते हैं। तो ये हो गया मेरा Displacement का फॉर्मूला। तो हम लोग इसको ऐसे लिखते हैं बच्चों फॉर्मूला में, डेल्टा एक्स, कुछ जगह आपको डेल्टा एक्स बार मिलेगा, ये हो गया Displacement वेक्टर, या फिर कुछ बुक्स में आपको एस बार भी मिलेगा। अपने ही बुक में दो दो तीन तीन अलग अलग सिंबल्स यूज़ किया है, तो कभी ये यूज़ करता है कभी ये यूज़ करता है, मीनिंग तो वही है, x final vector minus x initial vector, ठीक है। तो यहाँ पर इस केस में जब फॉरवर्ड जाएगा तो 40 मीटर चला, जब रिवर्स आएगा तो माइनस फोर्टी चला, तो 40 माइनस फोर्टी वो जीरो होता है। अगर वेक्टर की बात करें तो forward vector 40, reverse vector 40, reverse है तो वो नेगेटिव वेक्टर हो गया, तो 40 माइनस फोर्टी जीरो हो गया। तो इस तरह से अब सोचो, अब सोचो यहाँ पर ओ से बी गया और बी से ए आया, ओ से बी, बी से ए, तो स्टार्ट कहाँ से किया था? ओ से, पहुँचा कहाँ पर? ए पे। तो इनिशियल है ज़ीरो, फाइनल है minus twenty, final minus initial करेंगे तो minus twenty minus zero, so answer आ जाएगा माइनस ट्वेंटी मीटर। सो यहाँ पर बच्चों Displacement नेगेटिव हो रहा है। सो Displacement can be positive और नेगेटिव और ज़ीरो, तीनों हो सकता है, ठीक है। भले ही पार्टिकल यहाँ से वहाँ मूव करे, कुछ भी करे, तीनों पॉसिबिलिटीज अलाउड है Displacement के केस में। दूसरी चीज, Displacement is a vector quantity. अच्छा, इसका यूनिट बता दो। यूनिट तो मीटर ही है, पाथ लेंथ का यूनिट भी मीटर ही है। फर्क यहाँ पर है, फर्क यहाँ पर है। ये वेक्टर क्वांटिटी है, पाथ लेंथ स्केलर है। दूसरा फर्क कहाँ पर है? दूसरा फर्क है ये पॉजिटिव नेगेटिव ज़ीरो हो सकती है। पाथ लेंथ अगर पार्टिकल मूव करता है तो वो नेगेटिव कभी नहीं होगी, है ना। पार्टिकल मूव करे या ना करे, path length can never be negative. तो यहाँ पर लिख देंगे नेवर बी नेगेटिव। नेगेटिव होना पॉसिबल नहीं है बच्चों, नेगेटिव तो बिल्कुल नहीं हो सकता। बाकी सारी पॉसिबिलिटी है, पॉजिटिव हो सकता है अगर मैं यहाँ से यहाँ चला पाथ लेंथ पॉजिटिव, है ना, अगर जगह पे बैठा रहा तो पाथ लेंथ ज़ीरो, तो ये सारी पॉसिबिलिटी है, but negative is not possible in case of path length. यहाँ तक क्लियर है बच्चों? चलो फिर अभी हम लोग बढ़ते हैं इससे नेक्स्ट स्टेप पे। चलो तो कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं Displacement पर बेस्ड। Displacement और, अ, पाथ लेंथ, ये जो दो कंसेप्ट है उस पर बेस्ड कुछ बेसिक क्वेश्चंस है। इजी है बट फंडामेंटल है, आपका बेसिक क्लियर हो जाएगा इससे। तो पहला क्वेश्चन है, a part, person moves along a semi circular path from A to B. यहाँ देखो ये एक सेमी सर्कुलर पाथ है, ये उसका रेडियस होगा, सेमी सर्कल सोचो, है ना, हाफ सर्कल। ए से बी जा रहा है ऐसे, ये उसका पाथ दिया हुआ है। सपोज कोई रोड है, ऐसा कर्व्ड रोड है। Find his distance and Displacement. तो यहाँ पर डिस्टेंस और Displacement, डिस्टेंस मतलब हमें पाथ लेंथ निकालना है बेसिकली, ठीक है, ये पूछा है। और दूसरा पूछा है हमें Displacement, ठीक है। एक एक निकाल लेते हैं। पहले पाथ लेंथ की बात करेंगे तो पाथ लेंथ क्या बताया था मैंने, पाथ लेंथ क्या होता है? Actual, actual distance travelled by the particle. तो वो चला कहाँ से, यहाँ से ऐसे गया, तो ये डिस्टेंस कितना होगा? Since this is semi circle तो ये होगा half of the circumference. Circumference होता है टू पाई आर, उसका हाफ करेंगे तो पाई आर. यहाँ पर आर की वैल्यू दी नहीं है तो ये हो गया पाई आर, सिंपल आंसर। यूनिट अगर मीटर है, हमें वो भी स्पेसिफाई नहीं किया है, तो पाई आर यूनिट्स, अगर मीटर में होता तो मीटर लिखते, तो पाई आर यूनिट्स लिख देंगे हम लोग यहाँ पर। हमें नहीं पता है कौन से यूनिट्स है, दिया नहीं है। अच्छा, अब अगर Displacement की बात करेंगे तो मैंने तो जो पढ़ाया उसके हिसाब से आपके पास एक्सेस वगैरह होना चाहिए। आप ये सोचो कि Displacement को दूसरी तरह से, तरीके से अगर सोचेंगे तो इनिशियल और फाइनल Position के बीच का हम लोग डिफरेंस निकाल रहे हैं। So that will be the shortest distance between initial and final position. तो हम लोग ऐसा सोच सकते हैं कि ये इनिशियल Position है ए, फाइनल Position है बी, तो इन दोनों के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा ये डिस्टेंस जो कि है R plus R two R. तो यहाँ पर हम लोग डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं टू आर. ये हो गया एक तरीका बच्चों। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा लंबा तरीका है, थोड़ा सा लंबा तरीका क्या है, तो अगर यहाँ पर मुझे किसी को ओरिजिन चूज़ करना होगा, जो चॉइस ऑफ ओरिजिन हमारे मन पे है, तो मैं इसको भी ओरिजिन ले सकता हूँ, मैं इसको भी ले सकता हूँ। अगर मैं ए को ओरिजिन ले लूँ, ठीक है, और ये मेरी एक्स एक्सिस बना दूँ, तो ये डिस्टेंस मेरा आर, ये डिस्टेंस मेरा R plus R two R है ना, तो यहाँ पर टू are मेरा कोऑर्डिनेट हो जाएगा और ये मेरा कोऑर्डिनेट ए का हो जाएगा जीरो। तो final coordinate minus initial coordinate, so two R minus zero will be two R. तो वैसे भी आंसर टू are ही आएगा। वेक्टर्स में भी करना है तो हम लोग वो आई जे के लगा के कर सकते हैं, बट ठीक है चलो उतना कॉम्प्लेक्स में नहीं जाएँगे। इतना क्लियर है। तो ये क्वेश्चन करने के अलग-अलग तरीके बताए मैंने आपको। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। If distance covered by a particle is zero, किसी तो पार्टिकल ने कितना डिस्टेंस कवर किया है, जीरो, मतलब पाथ लेंथ उसका जीरो है। What is its Displacement? अब अगर पाथ लेंथ जीरो है, सोचो, सोचने वाली बात है, पाथ लेंथ जीरो है मतलब भाई वो बंदा जहाँ पर है वहीं पर है, है ना, वो तो हिला ही नहीं है जगह से, तो जगह से हिला ही नहीं है तो Displacement भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब उल्टा सोचो, ये तो हो गया अपना क्वेश्चन, आंसर सिंपल है, अगर पाथ लेंथ जीरो है तो Displacement जीरो होना ही है। उल्टा सोचो, क्या किसी ऑब्जेक्ट का Displacement अगर जीरो हो जाए तो क्या उसका पाथ लेंथ भी जीरो होगा? इसका आंसर आप मुझे कमेंट में नीचे डिस्क्रिप्शन में या कमेंट में बता सकते हो, है ना, या फिर अपना जो व्हाट्सएप का चैट ग्रुप है वहाँ पर आप डिस्कस कर सकते हो, है ना। चलो अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, चिंटू है, Chintu walks thirty metre towards north. अब यहाँ पर नॉर्थ वेस्ट ये सारी डायरेक्शन जब आ जाए ना तो हमें इसको आ, बोर्ड पे डायग्राम बनानी चाहिए इसकी। तो हम लोग डायग्राम बनाते हैं। चलो ये जो है ना डायरेक्शन मैंने नॉर्थ ले लिया, अपने मन पे कहीं पे भी नॉर्थ ले सकते हैं, बोर्ड तो है, है ना, रियल वर्ल्ड में तो हम लोग नॉर्थ बता सकते हैं, भाई मेरे इस रूम के हिसाब से नॉर्थ मेरे ख्याल से ये, ये यहाँ पर है, इस तरफ नॉर्थ है। तो चलो यहाँ पर बोर्ड पे तो ये नॉर्थ ले लिया मैंने, ठीक है। अब ये ईस्ट, ये वेस्ट, नॉर्थ और ये साउथ, ये मैंने बना दिया है ना, ग्राफ में जो हम मैप में बनाते वैसा, ठीक है। अब देखते हैं ईस्ट वेस्ट सही बनाया कि नहीं, ये इस तरफ ईस्ट होना चाहिए ना, ईस्ट और ये वेस्ट, हाँ अब सही है। Chintu walks thirty metre towards north, thirty metre गया यहाँ पर, तो ये मैं डायग्राम बना देता हूँ। ये थर्टी मीटर गया ऐसा, यहाँ से स्टार्ट किया, लेटर से ये मेरा ओरिजिन, जहाँ से स्टार्ट किया वो ओरिजिन ले लो, थर्टी मीटर ऐसा गया, फिर चालीस मीटर ईस्ट पे गया। अब मैंने राइट साइड में ईस्ट लिया है, चालीस मीटर ईस्ट गया, ठीक है। तो ये हो गया मेरा इनिशियल Position ओ, ये मेरा फाइनल Position बी, ये ए ले लो, ठीक है, इनिशियल Position फाइनल Position, ठीक है। अब प्रॉब्लम ऐसा है कि ये मोशन स्ट्रेट लाइन में तो है नहीं, बट फिर भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं आसानी से। क्या कंसेप्ट यूज़ करेंगे बताता हूँ। What is magnitude of displacement, तो हमें इसकी displacement का मैग्नीट्यूड निकालना है। मतलब बेसिकली यहाँ पर जैसे हमने displacement कितनी हुई ये निकाला, कितना हुआ that is magnitude. Displacement vector quantity है तो उसका डायरेक्शन भी होता है, ठीक है। यहाँ पर डायरेक्शन ये था दिस, तो हम अगर एक्स एक्सिस ले लेंगे तो it will be positive x, ऐसे भी ले ले तो भी पॉजिटिव एक्स ही होगा, ठीक है। एनीवेज यहाँ पर आते वापस से, initial position final position, displacement निकालना है तो हमें एक और कंसेप्ट क्या पता है यहाँ से, displacement is the shortest distance between initial and final position. देखो इनिशियल और फाइनल Position ये ऐसे भी जा सकता है, ऐसे भी जा सकता है, ऐसे भी जा सकता है। सबसे शॉर्टेस्ट कौन सा होगा, ये होगा स्ट्रेट लाइन, दो पॉइंट के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस स्ट्रेट लाइन होता है। तो यहाँ पर हमारा displacement आया था टू आर. सेम लॉजिक लगाओ, यहाँ और यहाँ का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा ये line, which is a hypotenuse of this right angle triangle. और इस हाइपोटेनस की वैल्यू कितनी होगी, लेंथ कितनी होगी, इसकी लेंथ होगी displacement, यहाँ पर मैं एस बोल रहा हूँ, इसकी लेंथ होगी under root of thirty square plus forty square. ये कहाँ से आ गया भाई, मुझे कहाँ से पता चला ये ऐसा आएगा, पाइथागोरस थ्योरम। ये और ये इसका दोनों का जोड़ लगाएंगे तो हाइपोटेनस आ जाएगा, तो hypotenuse square equal to side one square plus side two square. Thirty का स्क्वायर, अ, कितना, नाइन हंड्रेड प्लस सिक्सटीन हंड्रेड, सही है क्या, देखो कैलकुलेशन सही कर रहा हूँ क्या। और ये हो जाएगा सोलह और नौ पच्चीस है ना, और पच्चीस का रूट हो जाएगा पाँच, मतलब ये पचास मीटर आएगा बच्चों। तो displacement कितना आ गया, पचास मीटर, फिफ्टी मीटर, ठीक है। याद रखो एक्चुअली तो वो तीस और चालीस कितना, कितना चार और तीन सात, सेवेंटी मीटर चला है, फिर भी displacement कम हुआ है फिफ्टी मीटर। यहाँ पर एक और चीज़ नोट करने वाली है कि displacement डिस्टेंस से कम हो सकता है या displacement और डिस्टेंस बराबर हो सकता है अगर सीधा सीधा चले। सपोज यहाँ से यहाँ तक ही displacement और डिस्टेंस की बात करें तो दोनों बराबर है, लेकिन टोटल मोशन की बात करें तो displacement उससे कम भी हो सकता है। अच्छा, तो यहाँ पर ये पार्ट तो हो गया। Can you tell will what will be the direction of displacement? Displacement का डायरेक्शन क्या है, तो ये डायरेक्शन है। ये कौन सा डायरेक्शन होता है बच्चों, ये वाला। सो, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, तो this is north east direction. यहाँ पर लिख देंगे टूवर्ड्स नॉर्थ ईस्ट, है ना। डायरेक्शंस के बारे में बेसिक पता होना चाहिए आपको। ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट, ये वेस्ट, ये वाला नॉर्थ ईस्ट, या फिर you can say it is, it is east of north, north के ईस्ट की तरफ। अगर इस तरफ होता तो इट इज़ नॉर्थ वेस्ट, यहाँ होता तो साउथ वेस्ट, और यहाँ होता तो साउथ ईस्ट, ठीक है। ये कुछ बेसिक डायरेक्शंस के बारे में पता होना चाहिए। तो ये हो गए अपने कुछ क्वेश्चंस। अभी जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। तो बच्चों हमने अब तक देखो Displacement, Position, Displacement और डिस्टेंस, इसको हमने समझा। इस पर बहुत कुछ क्वेश्चंस आना एक्सपेक्टेड नहीं है, बट ये कंसेप्ट्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हमने डिस्टेंस, Displacement, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें समझी है अब तक, ठीक है। अब इसके आगे जाते हैं। अब इसके आगे हम लोग पढ़ेंगे, ये हो गया फर्स्ट, सेकंड, या फिर Position को आप फर्स्ट ले सकते हो। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे वेलोसिटी के बारे में। अब वेलोसिटी में एवरेज और दूसरा होता है, अ, average velocity और average speed, ठीक है। तो हम लोग average velocity की बात करेंगे, average speed की बात करेंगे, उसके बाद instantaneous velocity और instantaneous speed, ठीक है। फटाफट से हर एक चीज़ डिफाइन कर देता हूँ, ठीक है, और फिर हम इसके और थोड़े डिटेल में जाएंगे। ओके, तो average velocity क्या है, तो बेसिकली इसका डेफिनेशन समझेंगे। देखो बच्चों, हम लोग कई बार क्या करते हैं, एवरेज जहाँ पर वर्ड आता है तो हम लोग अपना अरिथमेटिक एवरेज लगा देते हैं कि अगर मेरे पास दो नंबर है, जैसे कि मेरे पास 10 है और 12 है और मुझे इसका एवरेज निकालना है, तो मैं इन दोनों को ऐड करता हूँ, डिवाइड बाई 2 कर देता हूँ। अगर 10 12 और लेटर से और कोई तो नंबर है 14 है, तो मैं क्या करूँगा, इन तीनों का ऐड करके डिवाइड बाई 3 कर दूंगा। लेकिन ये वाला एवरेज यहाँ नहीं चलेगा, ठीक है। तो याद रखना ये एवरेज यहाँ हर बार वर्क नहीं करेगा। तो यहाँ डेफिनेशन है, उसके हिसाब से एवरेज निकालना, ये दिमाग में रखो। क्या होता है, यहाँ हम लोग पढ़ा देते हैं जेई के क्लासेस में, और जब आपको एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आपके दिमाग में वो एवरेज सालों से इतना फिक्स करके रखा है कि आप क्या करते हो, बस नंबर्स को ऐड करके डिवाइड बाय 2 करते हो, वैसे आंसर्स नहीं आएंगे। क्लियर है? तो डेफिनेशन के हिसाब से आपको जाना है। Average velocity का डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। तो वेलोसिटी है तो velocity is a vector quantity, याद रखो। Okay, velocity is a vector quantity, direction होता है। Displacement is a vector quantity, unit बताओ इसका metre. Distance is a scalar quantity, unit है अगेन मीटर। तो average velocity ये वेक्टर है तो वो इससे रिलेटेड है। So it is change in position Change in position divide by time interval, ठीक है। इसको थोड़ा और आसान भी लिख सकते हैं, displacement divide by time interval, ठीक है। फॉर्मूला में अगर लिखना है इसको तो कैसे लिखेंगे, X two vector minus X one vector upon T two minus T one, ठीक है, क्योंकि हमारा Displacement वेक्टर में लिखते हैं हम लोग। या फिर इसको S vector divide by T delta T, ठीक है, delta S by delta T, ऐसा कुछ भी अलग अलग तरीके से लिख सकता है, ठीक है। तो ये हो गया बेसिकली average velocity का डेफिनेशन। ये मैं हटा रहा हूँ, यहाँ पर जगह नहीं है मेरे पास, या फिर इसको हटा देते हैं और यहाँ लिख देते हैं X two vector minus X one vector final initial upon time two minus time one, या फिर इसको सिंपली टाइम भी लिख सकते हैं, टी भी लिख सकते हैं। average speed जो है it is a scalar quantity, scalar, तो इसका मतलब है ये इससे रिलेटेड होगी डिस्टेंस है, सो टोटल डिस्टेंस ट्रैवल्ड, या फिर सिंपल वर्ड्स में लिखेंगे total distance travelled is path length, so path length divide by time interval in which that path length is covered, time interval. याद रखना है बच्चों ये सारी चीज़ें, फॉर्मूला है, याद रखना है। instantaneous velocity जो है बच्चों, अगेन ये वेक्टर होगी, ठीक है, इसको हम लोग लिखेंगे वी वेक्टर, और अगर इसके इसे लिखना है तो क्या लिखेंगे बच्चों हमें, हम इसको लिखेंगे वी एवरेज का ए वी देंगे और वेक्टर लिखेंगे, ठीक है, क्लियर है नोटेशंस। यहाँ पर ये स्केलर है तो इसको नोटेशन ऐसा वेक्टर वाला तो देना नहीं है, तो इसको हम लोग पूरा नाम ही लिख लेंगे average speed, we average लिखने के बदले कंफ्यूजन ना हो इसलिए हम लोग इसको पूरा नाम लिखेंगे। यहाँ पर देखो इसको हम लोग लिखेंगे वी बार, ठीक है, और इसका जो फॉर्मूला है बच्चों, इसमें दो फॉर्मूला है, एक लिमिट वाला है, limit delta T tends to zero delta X by delta T, ये वेक्टर में। दूसरा है फॉर्मूला, ये डेल्टा ट्राइंगल वाला भी हो सकता है। देखो दो टाइप के डेल्टा होते हैं, एक कैपिटल डेल्टा मतलब ये और एक स्मॉल डेल्टा ये, कोई भी लिखो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर ट्राइंगल वाला डेल्टा तो यहाँ भी सेम होना चाहिए, ओके। ये हो गया एक नोटेशन। दूसरा इसका सिंपल नोटेशन है D X by D T, मतलब डेरिवेटिव ऑफ Displacement. ये हमारे काम का है, ये हमारे काम का तो है नहीं, बट इससे हमें कंसेप्ट क्लियर होगी, इसलिए ये मैं आ, अलग से इसको एक्सप्लेन कर दूंगा बाद में, ठीक है। instantaneous speed जो है, instantaneous speed is magnitude of instantaneous velocity, तो इसका मैग्नीट्यूड ले लो, खत्म हो गया। अब ये सारा है क्या, ये हम पढ़ते हैं, ठीक है। इसको अभी थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, एक दो तीन चार concept, average velocity, average speed, instantaneous velocity, instantaneous speed, ये मैंने डेफिनेशंस लिख दिए, फॉर्मूले लिख दिए। इसको थोड़ा सा थोड़ा सा डिटेल में, ज़्यादा डिटेल में नहीं, क्योंकि थियरी क्लास तो है नहीं, जेई की क्लास है, तो इसको थोड़ा सा ही डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलो सबसे पहले चालू करते हैं आ, average speed से। average speed का डेफिनेशन आसान है तो उससे चालू करते हैं हम लोग, और average velocity, ये दो टॉपिक पढ़ते हैं। average Speed and and average velocity, ठीक है। मैं आपको एक एग्जांपल में ही दोनों चीज़ें समझा देता हूँ। सपोज़ ये वाला एग्जांपल यहाँ लेते हैं, वही एग्जांपल मेरे घर वाला, मैं यहाँ पर हूँ अपने घर में और ओरिजिन पे हूँ क्योंकि ये मेरा रेफरेंस है, और मैं कॉलोनी में यहाँ पर गया, ये 40 मीटर, ये मेरा पॉइंट बी, बी पॉइंट 40 मीटर पे, ए पॉइंट लेंगे यहाँ 20 मीटर पे, तो उसका कोऑर्डिनेट भी 20 और 40 होगा अगर ये एक्स, एक्स एक्सिस ले ले, एक्स एक्सिस भी ले ही लेता है, चलो है ना, सारी चीज़ें ले लेता है। अब average speed की बात करेंगे, ठीक है। तो लेटेस्ट से मैं ओ से बी गया, ठीक है, इतना ही लेता है, ओ से बी का मोशन लेता है। ओ से बी जाने में मुझे डिस्टेंस और Displacement और टाइम, ये तीन चीज़ें लिखते हैं, डिस्टेंस, Displacement, टाइम। तो मुझे ओ से बी जाने में सपोज डिस्टेंस तो कितना होगा, 40 होगा, सिंस मैं सीधी लाइन में मूव कर रहा, डायरेक्शन चेंज नहीं हो रहा है, Displacement भी उतना ही होना है, Displacement भी कितना होना है, 40 ही होना है वैल्यू। और टाइम की क्या बात कर सकते हैं, टाइम के बारे में कुछ वैल्यू दिया होना चाहिए। तो लेटर से यहाँ पर मुझे दस, 10 सेकेंड बहुत कम होता है, 40 मीटर चलना है ना, तो लेटर से मुझे 20 सेकेंड लग गए, बहुत तेज़ी से चला तो 20 सेकेंड में मैं पहुँच गया, ठीक है। तो भाई मुझे 40 मीटर डिस्टेंस मैंने 20 सेकेंड में कवर किया, ठीक है। अब हम एक एक चीज़ें डिफाइन करते हैं। Average speed, it is defined as path length divide by time interval. तो पाथ लेंथ मेरा कितना है यहाँ पर, तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड 40 है, डिवाइड बाय टाइम इंटरवल कितना है, 20 है, है ना। तो ये कितना हो गया, बस यही करना है आपको, पाथ लेंथ को टाइम से डिवाइड करना, तो ये हो गया 2 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, क्लियर है। अब दूसरी केस ले लो, average velocity. याद रखो ये वेक्टर है average velocity, है ना, तो मैं यहाँ पर मैग्नीट्यूड लिख रहा हूँ, ये वर्टिकल लाइंस का मतलब होता है मैग्नीट्यूड, क्योंकि मैं यहाँ, आ, वेक्टर्स में इसको नहीं सॉल्व कर रहा हूँ फिलहाल के लिए, बाद में हम लोग वेक्टर का यूज़ करेंगे आगे, फिलहाल के लिए ठीक है, इंट्रोडक्टरी पार्ट है। तो, तो Displacement मेरा 40 है, टाइम वही लगा है 20, तो ये कितना हो गया 2 मीटर पर सेकंड, वापस से वही हो गया। सिंपल था बहुत ही। अब एक और सिचुएशन सोचो, मैं ओ से गया बी, और बी से वापस मैं ए तक गया, तो ओ से मैं ए गया, नहीं ओ से बी और बी से ए, ओ से बी, बी से ए। अब डिस्टेंस की बात करेंगे तो ओ से बी 40 चला, जाते वक्त 40 लगा, सही बात है, मोशन वही है, ओ से गए बी, मतलब मैं अपने घर से कॉलोनी के उस एंड, फिर वापस अपने घर से उस एंड, तो मैं दोनों एंड तक गया, लेकिन कैसे गया, बी तक जाने के बाद मैं वापस आके ए पर गया, ठीक है, ओ से बी, बी से ए, तो ओ से बी, बी से ए, इतना मोशन हुआ है, ठीक है, मैं घर पे वापस आया नहीं हूँ अभी तक। तो ये 40 यहाँ से उस तरफ, फिर वापस 40 कितना 80, और यहाँ तक 20, मतलब कितना हो गया 100 हो गया। ओ से ये देखो ये 40, फिर वापस 40 और ये 20, कितना हो गया बच्चों 40 प्लस 40, 80 प्लस 20, 100। तो ये 100 मीटर में चला, this is my displacement, uh, this is my distance, total चला कितना। Displacement इनिशियल और फाइनल की बात करेंगे, इनिशियल है ओ 0, फाइनल है ए जो कि माइनस ट्वेंटी है, कोऑर्डिनेट लेंगे, फाइनल का कोऑर्डिनेट माइनस इनिशियल का minus twenty minus zero minus twenty हो जाएगा, तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा माइनस ट्वेंटी। टाइम लेटेस्ट से ये पूरा बहुत बड़ा जर्नी है, 100 मीटर चल रहा हूँ, तो लेटेस्ट से, अ, 40 सेकेंड, 30 सेकेंड लग गए, चलो 30 सेकेंड लग गए, है ना। तो 30 सेकेंड अगर लग गए, 30 मैंने ऐसे ही रैंडम लिया है अपने मन से, तो 30 सेकेंड लग गए समझो यहाँ से पूरा घूम के आने में। तो अब एक एक चीज़ें निकालते हैं, पाथ लेंथ की वैल्यू निकालते हैं। अभी पिछले वाला 2-2 मीटर आया था, मतलब पिछले वाले केस में average speed और average velocity की वैल्यू सेम आई थी, मतलब इसका मैग्नीट्यूड और इसका सेम आया था। बट चलो क्या ये जनरल है, ये चेक करने के लिए मैंने एक और एग्जांपल लिया है। इस केस में पाथ लेंथ या फिर डिस्टेंस ट्रेवल्ड इज 100 और, अ, टाइम कितना लगा 30, 100 बाई 30 करोगे तो 10 बाई 3 हो गया, 3.33 समथिंग है ना मीटर पर सेकेंड। ठीक है, दूसरी केस देखते हैं, average velocity, displacement है माइनस ट्वेंटी, याद रखो इसे माइनस लेना पड़ेगा, वेक्टर है, है ना। मैग्नीट्यूड लेंगे तो चलो माइनस साइन हटा दो, मैग्नीट्यूड की बात करें, चलो मैं मैग्नीट्यूड ऐसे लिख देता हूँ, डिवाइड बाय 30 सेकेंड, ये, ये कट हो गया, टू बाई थ्री कितना होता है बच्चों, आ, जो भी होगा, so it is two by three, magnitude भी लिया तो मीटर पर सेकेंड। तो भाई ये टू बाई थ्री और ये टेन बाई थ्री सेम तो नहीं हो सकता, दिख रहा है हमें, है ना, ये जीरो पॉइंट समथिंग होगा, 3 बड़ा नंबर है, तो ये this is something zero point, uh, six और समथिंग है ना, हाँ, तो ये जीरो पॉइंट वाला नंबर है, ये 3.33 है, तो मोशन वही है, स्पीड, average speed की वैल्यू और average velocity की वैल्यू अलग है। मतलब इन जनरल if यहाँ पर देखो पहले केस में दोनों वैल्यू इक्वल थी, मतलब अगर डायरेक्शन चेंज नहीं होगी तो ये दोनों वैल्यू इक्वल, तो ये लिखेंगे हम लोग इफ, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर कंक्लूजन है, if direction of motion do not change, do not change, ये बहुत, बहुत ही सिंपल वर्ड्स में लिखने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। Direction of motion, if direction of motion do not change then magnitude of average velocity, इसको कैसे पढ़ेंगे बच्चों? मैग्नीट्यूड, ये लाइन का मतलब होता है magnitude of average velocity is equal to average speed. बच्चों इसे एवरेज बोलने का रीज़न भी है, वो भी मैं एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। दूसरा, ये पहला एग्जाम्पल था, देखो ये वाली सिचुएशन में दो मीटर पर सेकंड, दो मीटर पर सेकंड, तो दोनों की वैल्यू सेम आई थी। दूसरी केस में if direction changes over time, over time या फिर over time interval, then magnitude of average velocity, magnitude of average velocity is, देखो ये वैल्यू इक्वल तो है नहीं और ये वैल्यू हमेशा कम भी होगी, so is less than average speed, याद रखो, ठीक है। तो ये हमेशा इक्वल हो ज़रूरी नहीं है, एक पर्टिकुलर कंडीशन जब डायरेक्शन चेंज ना हो तो इक्वल, बाकी केसेस में कम, उससे कम रहेगी, है ना। ये क्लियर है पॉइंट सारे? अच्छा, मैं यहाँ पर एक और पॉइंट बताना था आपको, तो वो पॉइंट ये था कि रियल लाइफ मोशन के बारे में सोचो। आप अपने घर से निकले, लेटेस्ट से मैं यहाँ से निकला और मैं कॉलेज रोड तक गया, तो यहाँ से मेरे घर से कॉलेज रोड तक जब मैं जाऊँगा तो यहाँ से वहाँ जाते वक्त रास्ते में सिग्नल लगेगा, ट्रैफिक लगेगी, कहीं पे खुला रास्ता भी मिल सकता है। तो ऑब्वियस बात है सिग्नल जहाँ होगा तब मुझे गाड़ी रोकनी पड़ेगी, जब ट्रैफिक लगेगी तो गाड़ी स्लो चलानी पड़ेगी, जब खुला रास्ता है तो मैं तो गाड़ी भगाऊंगा, ठीक है। हम लोग वही करते हैं ना, नॉर्मल लाइफ की बात है। तो जब ये नॉर्मल अगर कोई जर्नी की बात कर रहे हैं, लंबी जर्नी की, तो वहाँ पर हर जगह हमारा स्पीड चेंज होता है, ठीक है। लेकिन चलो एक एग्जांपल ले लेते हैं, नासिक से बॉम्बे वाला एग्जांपल, ठीक है। तो अगर हम नासिक से बॉम्बे जा रहे हैं, ठीक है, तो नासिक से बॉम्बे का डिस्टेंस, नासिक टू बॉम्बे, ये जो डिस्टेंस है मुंबई, नासिक टू मुंबई, ठीक है, this distance is 200 kilometre. Obviously it is not in straight line, हम कई जगह डायरेक्शन बदलने वाले हैं अपना मोशन के वक्त, बट 200 किलोमीटर चले, ठीक है। टाइम कितना लग गया तो 4 घंटे लगते हैं कम से कम, तो लेटेस्ट है 4 घंटे लग गए मुझे नासिक से बॉम्बे जाने में। तो मेरा average स्पीड कितना हुआ, तो मेरा average speed हुआ total distance travelled divide by total time taken, तो ये कितना हो जाएगा 50 किलोमीटर पर आवर। तो मेरा average speed बच्चों आया 50 किलोमीटर पर आवर। इससे मुझे क्या पता चलता है average speed से कि अगर मैं 50 की average speed से, मतलब अगर मैं 50 की कांस्टेंट स्पीड से चलूँ तो मुझे नासिक से बॉम्बे जाने में 200 किलोमीटर, अ, दो चार घंटे लग जाएंगे 200 किलोमीटर के डिस्टेंस के लिए। ये हो गया ओवरऑल आइडिया, ऊपर ऊपर आइडिया। रियल मोशन में क्या हुआ, रियल मोशन में तो मुझे सिग्नल भी लगा था, मैंने टर्न भी लिया था, बीच में मैंने हॉल्ट किया था, चाय पिया था, तो ये पूरा जर्नी का डिस्क्रिप्शन इससे नहीं पता चलता है, बट जर्नी का ओवरव्यू इससे पता चलता है। इसलिए average speed ये इंपॉर्टेंट है, हमें जर्नी के बारे में बताती है ऊपर ऊपर, डिटेल में नहीं बताती। डिटेल के लिए हमें आगे के कंसेप्ट पढ़ने पड़ेंगे, ग्राफ पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो ये हो गया इसकी खासियत। अगर मेरा average speed 50 है तो क्या इसका मतलब ये है कि मैं पूरे जर्नी में नहीं रुका? तो नहीं, इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि मैं जर्नी में रुका नहीं है या फिर मेरी स्पीड थ्रू आउट जर्नी इतनी थी, है ना। हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। एवरेज की बात कर रहे हैं तो हो सकता है कि मैं कुछ जगह पे, जैसे सिग्नल पे, या फिर मैंने चाय पीने के लिए गाड़ी होल्ड की, वहाँ पर मेरा स्पीड ज़ीरो है। कुछ जगह पे एकदम खुला हाईवे था तो मैंने 100 पे गाड़ी भगा दी तो वहाँ पर मेरा स्पीड 100 था, फिर भी मेरा एवरेज इतना ही आ रहा है क्योंकि मुझे 4 घंटे लगे 200 किलोमीटर चलने के लिए। तो यहाँ पर ओवरऑल जर्नी की बात होती है जहाँ पर हम लोग एवरेज समझते हैं। अब रियल, रियलिटी में क्या होता है, हर जगह स्पीड तो अलग है। तो अगर रियल मोशन के बारे में पढ़ना है तो हम इससे अगले स्टेप जाते हैं जहाँ पर हम लोग पढ़ते हैं इंस्टेंटेनियस। इंस्टेंटेनियस ये वर्ड का ही मतलब होता है उस समय पर, उस वक्त पर, ठीक है। तो जर्नी में किसी एक पर्टिकुलर समय, जैसे कि मैंने यहाँ से वहाँ तक 4 घंटे लग रहे हैं, मैं सुबह 10 बजे निकला तो मुझे दोपहर को 2 बजे तक मैं यहाँ से बॉम्बे पहुँच जाऊँगा। अगर मैं दोपहर को 12 बजे निकला तो 4 बजे पहुँच जाऊँगा। तो 12 से 4 बजे तक का, लेटर से 12 नून, मतलब कि 12 P M to 4 P M, मैं नून में ड्राइविंग कर रहा हूँ, तो 4 घंटे में मैं बरोबर 200 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने वाला हूँ। लेकिन इस जर्नी के दौरान 1 बजे मेरा स्पीड कितना था या फिर वेलोसिटी कितनी थी, उसे हम लोग बोलेंगे इंस्टेंटेनियस। एक पर्टिकुलर समय पे आपका वेलोसिटी या स्पीड जो होगा वो होगा इंस्टेंटेनियस, ठीक है। अब इसको समझने के लिए बच्चों हम लोग ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन का यूज़ करते हैं, ठीक है। मैंने थियरी क्लासेस में ग्राफिकल प्रेजेंटेशन अच्छे से पढ़ाया है डिटेल में, आपने लोअर क्लास में भी पढ़ा हुआ है, तो मैं यहाँ उस पर ज़्यादा चर्चा नहीं करूँगा क्योंकि it will take lot of time, है ना। बट मैं एक ऊपर ऊपर आपको आइडिया दे देता हूँ। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में हम लोग अलग अलग ग्राफ बनाते हैं, एक्स टी बनाते हैं, this is position time, फिर हम लोग बनाते हैं V T graph, this is velocity time, और हम लोग बनाते हैं A T graph, acceleration time. इसके बारे में हम लोग लास्ट में चर्चा करेंगे, लेसन के लास्ट लास्ट वाले पार्ट में, ठीक है। एडवांस टॉपिक है वो।
एक्स टी वी टी, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग देखते हैं ये वाला ग्राफ, कौन सा देखेंगे, एक्स टी देखते हैं, पोजीशन टाइम ग्राफ, ठीक है। तो अगर मेरा पार्टिकल कांस्टेंट स्पीड से चले तो उसका ग्राफ आता है ऐसा, कांस्टेंट स्पीड से चले तो ग्राफ आता है ऐसा, ठीक है। This is uniform motion, मतलब ग्राफ होगा स्ट्रेट लाइन, और इस स्ट्रेट लाइन का हमेशा स्लोप कांस्टेंट होता है, और इसका जो स्लोप होता है ये होता है मेरा वेलोसिटी, ठीक है। लेकिन रियल लाइफ मोशन कभी भी ऐसा, अ, यूनिफॉर्म नहीं होता है, है ना। हर बार हो ऐसा ज़रूरी नहीं। जैसे कि मेरा नासिक टू बॉम्बे का मोशन में मैं कई जगह रुका हूँ, कई जगह मैंने सौ की स्पीड से गाड़ी चलाई है, तो मेरा ग्राफ जो है वो स्ट्रेट लाइन नहीं आएगा, वो ऐसा कुछ तो आ सकता है, कुछ भी आ सकता है एक्चुअली। तो मैं ये एक ऐसा शेप बना देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ मैं वैल्यूज़ भी दे देता हूँ आपके लिए, फाइव टेन। अब मैं नासिक टू बॉम्बे वाला स्पेसिफिक एग्जाम नहीं ले, एग्जाम्पल नहीं ले रहा हूँ, this is a general case, five ten fifteen twenty metre, ठीक है। ये मीटर स्केल है और ये टाइम लेंगे सेकंड्स में, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस एंड सो ऑन। और लेटर से मैं कोई एक पॉइंट पकड़ लेता हूँ दस सेकेंड पे, मुझे दस सेकेंड पे मेरा स्पीड चाहिए, तो दस सेकेंड पे जब मैं स्पीड की बात करूँगा so that speed will be my instantaneous speed. और दस सेकेंड पे मैं जब, जब वेलोसिटी की बात करूँगा तो वो होगा मेरा instantaneous velocity, वेलोसिटी और स्पीड। बच्चों इन दोनों कंसेप्ट में सिर्फ इतना ही फ़र्क है कि instantaneous speed जो है, since velocity is a vector quantity, speed ये स्केलर है, मतलब बेसिकली instantaneous speed ये इस वेलोसिटी की मैग्नीट्यूड है, ठीक है। तो मैं इन दोनों को अलग-अलग नहीं पढ़ाऊंगा, साथ में ही पढ़ाऊंगा। हम लोग वेलोसिटी की बात करते हैं, तो हमने क्या पढ़ा था, स्लोप जो होता है एक्स टी ग्राफ का वो वेलोसिटी होता है। तो मुझे स्लोप के लिए तो चाहिए दो पॉइंट, तो लेटर से मैंने एक टाइम इंटरवल ले लिया दस सेकेंड से बीस सेकेंड। एक्स एक्सिस पे भी देख लो क्या है वैल्यू, ऐसी कुछ तो वैल्यू बन रही है। यहाँ पर मुझे एक्सिस बड़ी करनी पड़ेगी बच्चों, एक्स इन मीटर, ठीक है। ये दस, बी-, पंद्रह, बीस, पच्चीस ले लेते हैं, पच्चीस, हाँ हाँ पच्चीस, या फिर यहाँ पर मैं थोड़ा स्केल चेंज कर देता हूँ, कैलकुलेशन में आसानी होगी। दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, ठीक है। तो मैंने दस दस का इंटरवल ले लिया, तो कैलकुलेशन में थोड़ी इजी पड़ेगा, नहीं तो कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। अच्छा, तो ये मेरा पॉइंट है ए, ये जो पॉइंट है ये मेरा बी है। मुझे अगर ए से बी वेलोसिटी निकालनी है तो मैं क्या करूँगा, इसका Displacement निकालूंगा या फिर चेंज इन Position। तो चेंज इन Position कितना है, 20, और ये वाला जो पॉइंट है ये बीच में है तो ये 40 और 50 के बीच में, तो लेटेस्ट है 45, तो ये 45 और ये कितना 20। सो मेरा वेलोसिटी हो जाएगा 45 माइनस 20, ये हो गया मेरा Displacement, change in Position divide by time कितना है 20 माइनस 10, तो ये हो गया 10। सो ये कैलकुलेशन कर लो थोड़ा सा, कितना आ जाएगा, 20 20 40, 25 डिवाइड बाय 2.5 मीटर पर सेकेंड, ऐसा कुछ तो आएगा अगर ये मीटर और सेकेंड है तो, है ना, यूनिट्स। ओके, तो अब अगर देखोगे तो ये बड़ा टाइम इंटरवल था। इस बड़े टाइम इंटरवल में हमने जब वेलोसिटी निकाला तो बेसिकली हमने क्या किया, इस लाइन का स्लोप निकाला। किस लाइन का, ध्यान से देखो, ये वाली लाइन, ए और बी को ज्वाइन करने वाली straight line. Since this is not straight line, हमारा जो मोशन है वो इस तरह का कुछ तो है, this is non uniform motion. ज़रूरी नहीं कि ऐसा ही हो, ऐसा भी तो हो सकता है, ऐसा ऐसा कुछ भी हो सकता है। और हम ए और बी की बात कर रहे हैं तो ये स्ट्रेट लाइन जो भी होगा ए और बी को ज्वाइन करने वाला, उसका जो भी, अ, स्लोप आएगा that will be our velocity, ठीक है। This is average, याद रखो। क्यों एवरेज हो गई, इंटरवल बढ़ा लिया है। अब ये सोचो, ये जो इंटरवल है, let us say this is delta T, if I decrease this interval to zero, मतलब क्या करना है, डेल्टा टी टेंस, इसको बोलते हैं बच्चों फिजिक्स में या मैथमेटिक्स में डेल्टा टी टेंड्स और tending to zero, tending to zero. इसका सिंपल वर्ड्स में मीनिंग ऐसा है, उस इंटरवल को छोटा करते जाइए, छोटा करते जाइए, छोटा करते जाइए, छोटा करते जाइए। कितना छोटा करना है, ज़ीरो कभी नहीं होना चाहिए। ज़ीरो हो गया तो वो सोचो ना, यहाँ मैं ज़ीरो से डिवाइड कर रहा हूँ तो वो मैथमेटिकली गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो छोटा होना चाहिए, छोटा करते जाना है। This is meaning of delta T tends to zero. चलो फिर चढ़ते हैं यहाँ पर, छोटा करते हैं, ये हो गया पहला केस। अब इसको छोटा करते हैं और छोटा कर दिया मैंने, 15 सेकंड तक ले लिया मैंने, 10 से 15। तो देख लो यहाँ पर भी तो मेरी वैल्यू चेंज हो रही है, ठीक है। अब फिर भी ये स्ट्रेट लाइन नहीं है बच्चों, है ना, ये स्लाइटली स्ट्रेट लाइन भले लगे। ये मैंने बी पॉइंट को, ये बी का इनिशियल कंडीशन था तो बी वन लिखते हैं, ये मैंने बी टू लिख दिया, सेकेंड Position. तो वापस से ये, ठीक है, मैंने कर्व थोड़ा जानबूझ के और कर्व बना दिया, ठीक है। तो रियलिटी में कर्व और ये स्ट्रेट लाइन काफ़ी हद तक नज़दीक आ चुके हैं, ठीक है। कर्व और स्ट्रेट लाइन में ज़्यादा फ़र्क यहाँ पर नहीं नज़र आएगा आपको। तो इंटरवल छोटा कर दिया तो मेरा कर्व और मेरी स्ट्रेट लाइन ये इतने क्लोज आ गए कि ये करीब करीब सेम ही लग रहा है, ठीक है। तो मतलब आप ये समझ सकते हो कि यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक वेलोसिटी में बिल्कुल ही चेंज नहीं आया, तो यहाँ पर हर पॉइंट पे वेलोसिटी एक जैसा आएगा। चलो निकाल लेते हैं कैलकुलेशन करके ये कितना आ रहा है, thirty minus twenty divide by एवरेज सेकेंड केस में, सेकेंड केस में मतलब कहाँ पर, ए से बी, बी टू तक। तो इस केस में कितना आ रहा है, thirty minus twenty divide by fifteen minus ten, कितना हो रहा है देखो, ये टेन हो गया, ये पाँच हो गया, टू मीटर पर सेकेंड, ठीक है। देखो अब अगर मैं इसको और छोटा कर दूँ, लेटेस्ट है ये एग्जैक्ट दस और पंद्रह के बीच में साढ़े बारह ले लेते हैं, ठीक है, है ना, बारह, दस और पंद्रह के बीच में कितना होता है बच्चों, साढ़े बारह ही होता है ना। और यहाँ पर बीस और तीस के बीच में ले लेता हूँ मैं पच्चीस, तो अब ये मेरा पॉइंट हो गया बी थ्री। अब बताओ पच्चीस माइनस बीस हो जाएगा ऊपर, पच्चीस माइनस बीस, सही है, डिवाइड बाय यहाँ पर इंटरवल कितना हो जाएगा, साढ़े बारह, twelve point five minus ten, तो पच्चीस में से बीस गए तो बच्चों कितना होता है रे, पाँच हो गया ना, है ना, और साढ़े बारह मतलब ये हो गया टू पॉइंट फाइव, ढाई का डबल पाँच मतलब टू मीटर पर सेकेंड। अरे क्या आया, ढाई, टू पॉइंट फाइव मतलब यहाँ बदल रहा है जब बड़ा इंटरवल ले रहे हैं, छोटा इंटरवल लिया तो टू आया और टू आया। जब इंटरवल को छोटा करते जाएंगे तो हमारे पास जो average velocity है वो कांस्टेंट होते जाएगी, मतलब उस छोटे इंटरवल के लिए वेलोसिटी में बहुत फ़र्क नहीं है। मतलब ये हुआ कि उस इंटरवल में वेलोसिटी की वैल्यू उस पर्टिकुलर टाइम पे जो थी वही है, ठीक है। इसको और छोटा करते जाओ, अगर आप इस लाइन को देखोगे तो जैसे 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 छोटा करते जाएंगे, छोटा करते जाएंगे, और इंटरवल छोटा कर दो, और छोटा और छोटा, इतना छोटा कि let us से ज़ीरो पॉइंट वन सेकेंड के साइज़ का हो जाए, तो उस केस में ये लाइन जो होगी, है ना, if I consider this as curve, तो ये जो लाइन होगी that will be as good as a tangent, तो ये टेंजेंट बन जाएगी और उसका स्लोप निकाल रहे हैं हम लोग। So basically tangent to the slope, uh, slope of tangent to the curve is derivative, तो ये बेसिकली डेरिवेटिव भी है। तो अच्छा, मैथमेटिकली इसको कैसे लिखेंगे, यहाँ पर मैंने चेंज इन Position लिया था average velocity को, x two minus x one, ये पोजीशंस लिए थे, डिवाइड बाय टाइम, अगर वेक्टर में लिखना है तो ऐसे लिखेंगे T two minus T one, ठीक है, या फिर इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे, अब ये मैं नंबर्स हटा देता हूँ, अब इसको मैथमेटिकली लिखते हैं तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, delta x bar upon delta t, ठीक है। और हम क्या करते हैं, ये एवरेज था, इसको छोटा करते गए, छोटा कर दिया तो ये इंस्टेंटेनियस हो गया, क्योंकि उसी वक्त पे उस छोटे इंटरवल में वैल्यू में ज़्यादा चेंज नहीं है, कांस्टेंट है, मतलब वो उसी वक्त की वैल्यू है। मतलब दस सेकेंड से साढ़े बारह सेकेंड तक टू मीटर पर सेकेंड आया, इसका मतलब दस सेकेंड से दस पॉइंट एक सेकेंड के लिए भी टू मीटर पर सेकेंड आएगा, या दस सेकेंड पे भी टू मीटर पर सेकेंड आएगा। मतलब V at ten second is two metre per second, ये मैंने उस कैलकुलेशन से निकाला था। तो वहाँ पर हमने इंटरवल को छोटा कर दिया था। तो इंटरवल को छोटा करने के लिए हम लोग यहाँ यूज़ करते हैं limit delta t tends to zero. इसका मतलब क्या होता है, limit delta t tends to zero का मतलब होता है ये डेल्टा टी है और इसको हम छोटा करते गए, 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 तो delta t tends to zero. और उस वक्त जो हमारी वैल्यू आने लगी, जो रिपीटिंग वैल्यू आई, हर बार वो टू मीटर पर सेकेंड आएगा हर छोटे इंटरवल के लिए, और छोटा कर देगा फिर भी उतना ही आएगा। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग उस वक्त की एक्चुअल स्पीड निकाल पा रहे हैं। तो delta x divide by delta t, और ये जो आएगा this will be our instantaneous speed. ये हो गया mathematical formula from this graph. अब हमने क्या देखा था, वो जो स्लोप निकला था, ये तो बेसिकली हम स्लोप ही तो निकाल रहे हैं हर बार इस वाली लाइन का, फिर और छोटी कर रहे हैं और छोटी कर रहे हैं। एक मोमेंट पे क्या हुआ, इतना छोटा इंटरवल हो गया कि वो लाइन बन गई टेंजेंट, क्योंकि ये पहले तो दो पॉइंट थे, फिर वो नज़दीक आते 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 कहाँ पर आ जाएंगे, एक पॉइंट पे आ जाएगा, और उस वक्त क्या बनेगा, that line will be tangent. तो this is equal to slope of tangent at time t, जो भी हम टाइम ले रहे हैं, मैंने दस सेकेंड वाला टाइम लिया था, है ना, and we can say slope of tangent is derivative. तो इसको हम लोग लिख सकते हैं d x bar by d t. तो हमारे काम का ये सब नहीं है, हमारे काम का ये है। तो अगर डायरेक्टली इसको लर्न कर लिया तो आपका सारा काम हो गया। डेरिवेटिव के फॉर्मूले तो हमने पढ़े हैं, उसका यूज़ करेंगे और instantaneous वेलोसिटीज़ निकालेंगे, ठीक है। अब ये वेलोसिटी है, इसका अगर मैं मैग्नीट्यूड निकालूं तो ये आ जाएगा मेरा magnitude of this is equal to instantaneous speed, ठीक है। अब क्यों मैग्नीट्यूड बराबर आएगा, सोचो मैंने यहाँ पर जब निकाला था तो कुछ 2.5 आया था, जब जो छोटा करते गए तो वो two, two metre per second, two metre per second, two metre per second, और छोटा करते तो भी टू मीटर पर सेकेंड आता। तो वहाँ पर वैल्यू में चेंज ही नहीं आ रहा है वेलोसिटी के, मतलब उस छोटे से समय के लिए वेलोसिटी में चेंज नहीं आया, तो instantaneous speed और जो instantaneous velocity है दोनों की वैल्यू सेम आएगी, क्योंकि पाथ लेंथ और displacement सेम आना है, ठीक है। तो ये हो गया instantaneous velocity और स्पीड के बारे में। अब इसके करते हैं न्यूमेरिकल्स, ठीक है। पहला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन ऐसा है, Chintu is riding a bike and covers five kilometre at a speed of twenty kilometre per hour. तो वो कोई तो जा रहा है कहीं पे, पता नहीं कहाँ जा रहा है, चिंटू को पूछ लेना। तो वो जा रहा है, उसकी जर्नी हो रही है, तो पाँच किलोमीटर की जर्नी में, यहाँ पर मैं बना देता हूँ डायग्राम, लेट अस से ये स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन में जा रहा है, पाँच किलोमीटर चला और पाँच किलोमीटर में उसका स्पीड था ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर, ठीक है, ट्वेंटी के एम पी एच मतलब ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर। और दस किलोमीटर चला यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, और उसका स्पीड था 40 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, के एम पी एच मतलब kilometre per hour. What will be his average speed and average velocity, ठीक है। अब लॉजिक से हम सोचे कि 20 की स्पीड से चलाए, 40 की स्पीड से चलाए तो एवरेज 30 होना चाहिए, 30 होना चाहिए, है ना, क्योंकि 20 प्लस 40, अ, डिवाइड बाय 2 कर देंगे एवरेज जो हम स्कूल में सीखे। लेकिन मैंने क्या बताया था आपको कि यहाँ पर वो लॉजिक नहीं चलेगा, गलत हो जाएगा। क्यों, देखते हैं, ठीक है। तो पहले तो हम इसका सॉल्यूशन में हम लोग क्या करेंगे, अब देखो जेई है तो मैं कुछ स्टेप वाइज नहीं कर रहा हूँ, मैं फटाफट कर रहा हूँ। तो फॉर्मूला पहले लिखते हैं, average velocity निकाल लेते हैं पहले, average velocity, ठीक है। अब average velocity की बात करेंगे तो total distance travelled divide by total time taken, total displacement divide by total time taken, average velocity, हाँ वेलोसिटी की बात कर रहे हैं हम लोग। तो अभी टोटल Displacement यहाँ से यहाँ तक गया तो टोटल Displacement हुआ 40, नहीं ये कहाँ 5, और ये, ये डिस्टेंस है ना, एक्स वन डिस्टेंस और ये एक्स टू डिस्टेंस। अब देखो पूरा मोशन स्ट्रेट लाइन में है, पहला, पहला लॉजिक सोचो, पूरा मोशन स्ट्रेट लाइन में, कहीं पे वो टर्न नहीं मार रहा है, कहीं पे वो रिटर्न नहीं जा रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। तो एक बात तो यहाँ पर फिक्स हमको पता चल गई कि average velocity average speed same होने वाला है, डिस्टेंस और Displacement भी सेम होने वाला है। तो ये दो दो हम कैलकुलेट नहीं करेंगे, दोनों की वैल्यू एक ही लिख देंगे। चलो तो करते हैं। Displacement कितना हुआ, तो यहाँ से यहाँ तक गया 5 किलोमीटर और 10 किलोमीटर 15 किलोमीटर, तो ये हो जाएगा x one plus x two, और यहाँ से यहाँ तक टाइम लगा टी वन, यहाँ से यहाँ तक लगा टाइम टी टू, तो divide by T one plus T two. याद रखो टाइम अलग अलग लगने वाला है क्योंकि स्पीड अलग है। तो क्या आती है वैल्यू निकालते हैं। चलो सिंस दोनों मोशन स्ट्रेट लाइन में है तो, आ, दोनों वैल्यूज तो सेम आनी है, तो हमें उसका टेंशन तो है नहीं। एक्स वन कितना है तो 5 है, एक्स टू कितना है तो 10 है, किलोमीटर में याद रखो। अब यहाँ पर टाइम नहीं दिया है बट यूनिफॉर्म मोशन दिख रहा है, 20 की स्पीड से यूनिफॉर्मली चल रहा है, तो हमें यूनिफॉर्म मोशन के लिए पता है speed equal to distance upon time, याद करो हमने स्कूल में पढ़ा हुआ है basic formula, speed equal to distance upon time. तो ये डिस्टेंस कितना है, और मुझे टाइम चाहिए तो टाइम इक्वल टू हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड 1, है ना। तो ये डिस्टेंस कितना है, ये है टाइम टी वन के लिए ये लिखेंगे मैं, डिस्टेंस है 5, स्पीड है 20, ये हो गया मेरा टी वन, समझ रहे हो। Time equal to distance upon speed, यहाँ पर time equal to distance upon speed ten by forty. अब इसको कैलकुलेट करेंगे तो अपना आंसर आएगा। चलो करते हैं कैलकुलेट, ये इधर कर लेते हैं।
जीरो जीरो कट दिया, one by four plus one by four, five plus ten ऊपर फिफ्टीन हो गया, है ना, सही है ना। One by four plus one by four बच्चों कितना हो जाएगा, अच्छा ये आ, ठीक है आर्स में ही आएगा, कोई दिक्कत नहीं। One by four plus one by four will be two by four, है ना, कट कर देंगे तो ये हो जाएगा वन बाई टू, तो मैं इसको डायरेक्ट वन बाई टू लिख देता हूँ, वन बाई टू आर, और ये किलोमीटर है, याद रखना किलोमीटर पर आर है। तो अगर ये टू ऊपर चला जाए तो कितना हो जाए, थर्टी किलोमीटर पर आर। तो भाई ओरली अगर करते तो बीस और चालीस का अगर डिवाइड बाय टू करते तो कितना आता, थर्टी आता। तो कुछ गड़बड़ है क्या यहाँ पर, यहाँ तो एवरेज आ रहा है सेम, तो ये तो डायरेक्ट करना चाहिए था। चलो मैं एक और एग्जांपल देता हूँ आपको, ठीक है, उसमें चेक करना, मैं सिर्फ वैल्यू बदलूंगा, क्वेश्चन वही रहेगा। तो ये तो क्लियर है ये वाला सॉल्यूशन। अच्छा अब क्वेश्चन मैं चेंज कर रहा हूँ, यहाँ मैं जो है ना वैल्यूज़ ये चेंज कर देता हूँ, ये ले लेता हूँ मैं टेन किलोमीटर पर आवर, ठीक है, और वो पहले पाँच किलोमीटर चला, यहाँ से यहाँ तक पाँच किलोमीटर चला, स्पीड था दस, ठीक है, फिर आगे तीस किलोमीटर चला और जो स्पीड था वो मैं यहाँ चेंज करके लग, लिख देता हूँ फिफ्टी फाइव, ठीक है, मैंने थोड़े वैल्यूज चेंज कर दी बस। फिफ्टी फाइव किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है और ये जो डिस्टेंस चला कितना चला है, ये थर्टी किलोमीटर चला है। तो पहले पाँच किलोमीटर थर्टी, तो टोटल थर्टी फाइव किलोमीटर चला है। फिर कैलकुलेट करो और चेक करो क्या सच में टेन और फिफ्टी फाइव का एवरेज कैसे निकालेंगे, fifty five plus ten divide, ये अरिथमेटिक एवरेज है, average velocity नहीं है याद रखना। तो ये जो भी आएगा और इस फॉर्मूला से जो भी आएगा क्या वो मैच कर रहा है चेक करना और मुझे कमेंट में बताना नीचे, ठीक है। तो ये हो गया अपना एक एग्जाम्पल। एक और क्वेश्चन करता है बच्चों, if position of a particle is given by x equal to three t square minus four t. अब देखो यहाँ पर जो Position है वो टाइम का फंक्शन है, है ना, तो ये थोड़ा सा अलग टाइप का क्वेश्चन है जो अब तक किए उससे अलग है, ठीक है। हमें position as a function of time दिया है, तो अगर टाइम की हम अलग अलग वैल्यू निकालेंगे तो हमें कोऑर्डिनेट या फिर Position मिल जाएगा पार्टिकल का, और उस पर से Displacement भी निकाला जा सकता है। What will be the displacement, याद रखो हम लोग पाथ लेंथ यहाँ सीधा सीधा नहीं निकाल सकते क्योंकि हमें आ, ये इक्वेशन स्ट्रेट लाइन का तो है नहीं, क्योंकि स्क्वायर आ रहा है तो it is not a straight line, तो हम लोग सिंपल स्ट्रेट लाइन मोशन नहीं है, है ना, तो सीधी बात है कि हम लोग उसका डिस्टेंस नहीं निकाल पाएंगे, सीधा सीधा नहीं निकाल पाएंगे आसानी से। तो एनीवेज हमें Displacement पूछा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो क्या है सवाल, what will be the net displacement and velocity. तो पहले Displacement निकाल लेते हैं। तो हमारा Displacement का फॉर्मूला क्या है, S bar equal to x final vector minus x initial vector, अगर वेक्टर में लिखेंगे, नहीं तो फिर सिर्फ हम लोग x final minus x initial भी लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर as far as question is concern यहाँ वेक्टर विक्टर कुछ नहीं है, तो हम लोग सीधा ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, सेकंड वाला, फर्स्ट वाला नहीं यूज़ करेंगे, है ना, है तो एक ही। अच्छा, ये ऐसा कुछ तो दिया है हमें, तो अच्छा what will be net displacement, यहाँ पर टाइम इंटरवल दिया नहीं है तो ये होना चाहिए था। Net displacement from t equal to 1 second to t equal to 4 second, एक सेकेंड से लेके 4 सेकेंड के बीच में टाइम की वैल्यू दी है हमें, एक सेकेंड से लेके 4 सेकेंड के बीच में उसका Displacement कितना हुआ ये पूछा है। एंड वेलोसिटी भी निकालनी है, वो तो बाद में निकालेंगे हम लोग। ऑल्सो फाइंड, अच्छा तो पहले हम लोग Displacement निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले तो t equal to 1 second पे उसका कोऑर्डिनेट निकालना होगा, t equal to 4 second पे कोऑर्डिनेट निकालना होगा, दोनों को माइनस करना होगा। तो कैसे करेंगे, coordinate at t equal to 1 second, तो यहाँ पर 1 डाल दो, t की वैल्यू 3, 1 का स्क्वायर, t की जगह 1 डालना है, माइनस फोर, टी की जगह 1 डाल दो, कितना आ रहा है ये, 3 माइनस 4 माइनस 1, ये कोऑर्डिनेट है तो नेगेटिव आ सकता है, ठीक है। और फिर x at t equal to 4, 3, t की जगह 4 डाल देंगे, स्क्वायर माइनस 4, टी की जगह वापस से 4 डाल देंगे, तो ये हो गया फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और ये आ गया 48 माइनस 16, देख लो, ठीक है। So this will be 16 I guess, 32, ठीक है, माइनस में आएगा, हाँ नहीं सही है, ठीक है, 32 आ गया ये। अब मेरा ये एक्स फाइनल और ये एक्स इनिशियल दोनों चीज़ें आ गई मेरे पास। X, this is x initial है ना, इनिशियल टाइम टी 1 सेकेंड, और फाइनल टाइम कितना है, फाइनल टाइम है टी इक्वल टू 4 सेकेंड। तो मुझे नेट Displacement चाहिए, तो नेट Displacement का फॉर्मूला क्या है, एक्स, अच्छा मैं ये वाला फॉर्मूला लिखूंगा स्केलर में, मतलब वेक्टर नहीं लिखेंगे यहाँ पर, तो x final minus x initial, x final है मेरा 32 माइनस एक्स इनिशियल है माइनस 1, कितना हो गया बच्चों, so this comes out to be 32 plus 1 33। Units अगर मीटर में है तो मीटर, यहाँ पर दिया नहीं है तो हम लोग मीटर्स लिख लेते हैं, this is in metres.
ठीक है, तो आंसर मीटर में आ जाएगा। अच्छा, ये हो गया अपना पहला काम। वेलोसिटी पूछा है बच्चों, अब वेलोसिटी कब पूछा है? At t equal to two, तो एक पर्टिकुलर टाइम पे पूछा है, इसका मतलब होता है ये हमें इंस्टेंटेनियस पूछा है। तो instantaneous velocity के लिए मैंने आपको ये वाला फॉर्मूला बताया था, d x by d t, ठीक है। अगेन यहाँ वेक्टर इक्वेशन है नहीं तो हमें वेक्टर में लिखने की ज़रूरत नहीं है। So d by d t of with respect to time derivative होगा। एक्स क्या है? Three t square minus four t. अब बताओ, मैंने आपको डेरिवेटिव तो सिखाया है, तो इसका डेरिवेटिव कैसा आएगा देखो। पहल, पहली चीज़, डेरिवेटिव जब निकाल रहे हैं, दो टर्म्स है, बीच में प्लस माइनस है, हर एक का सेपरेटली निकलेगा। तो इसका derivative d by d t of three t square, और वापस से इसका भी निकलेगा d by d t of four t. मैं आपके लिए ये डिटेल में सॉल्व कर रहा हूँ, ये तो ये ओरली भी कर सकते हैं। थ्री जो है कांस्टेंट है, बाहर निकाल दो। टी स्क्वायर का डेरिवेटिव होता है टू टी। क्या फॉर्मूला लगता है यहाँ पर? एक्स रेस टू एन का डेरिवेटिव होता है n x raise to n minus one. तो अगर यहाँ पर टू है तो यहाँ हो जाएगा two raise to two minus one, मतलब टू रेस टू वन, तो टू एक्स हो जाएगा। वैसे ही यहाँ पर लिख दिया टी स्क्वायर का टू टी माइनस यहाँ पर four into t, four constant है बाहर, टी का डेरिवेटिव अगर यहाँ वन होता तो क्या आ जाता, one x raise to one minus one, मतलब one x raise to one x raise to zero, x raise to zero one होता है तो ये वन आ जाता, तो टी का डेरिवेटिव आ जाएगा वन। तो मेरा आंसर क्या आ गया, three into two, three to ज़ा सिक्स, टी माइनस फोर। याद रखो ये वेलोसिटी का इक्वेशन आया है, अभी तक आंसर नहीं आया है। हमें क्या पूछा है, t equal to two second पे। So at t equal to two second, यहाँ टू डाल दो, कहाँ डालोगे टी की जगह यहाँ पर, तो six into two minus four, तो ये कितना हो जाएगा बारह माइनस चार आठ मीटर पर सेकेंड, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ मीटर में और सेकेंड में सब चीज़ें कर रहे हैं। तो ये इस तरह से बच्चों हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। अब मैंने आपके इंस्टेंटेनियस और एवरेज ये वाले टॉपिक कंप्लीट कर दिए हैं। कुछ और क्वेश्चंस है वो मैं अलग से आपको क्वेश्चन का वीडियो बना दूंगा, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में बच्चों मैं एक असाइनमेंट शेयर करने वाला हूँ, प्रॉब्लम्स के आ, कुछ सेट है, तो वो आप डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में है नीचे, ठीक है, और उसे खुद से सॉल्व करिए, ओके। बाकी अगर कुछ क्वेरीज है तो आप कमेंट कर सकते हो या फिर मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हो। चलिए, तो आज के लिए बच्चों इतना ही है। Have a nice day.